ये लाइव यार। हेलो एवरीवन, क्या है हाल चाल आप सभी के? और मैं विवेक सिंह आप सभी का हार्दिक अभिनंदन इस्तकबाल करते हुए स्वागत करता हूं। तो कैसे हैं आप सभी, क्या है हाल चाल सभी के? So welcome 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 my friend, welcome welcome welcome. और भाई क्या सभी लोग सर क्या फटाफट करके हमारी क्लास में जुड़ जाएंगे। और आज और सर <clears throat> आज क्लास शुरू करते हैं सर, थोड़ा सा स्लाइड कर दीजिए नीचे, थोड़ा सा स्क्रीन थोड़ा सा नीचे करिएगा वहाँ का, हाँ थोड़ा सा नीचे नीचे, अरे महाराज स्क्रॉल करिए, चलिए हाँ। Good evening good evening good evening good evening good evening है सभी का, सभी का हार्दिक अभिनंदन इस्तकबाल है, सभी का स्वागत करता हूँ। और कैसे हैं आप सभी? <clears throat> आ जाओ फटाफट सभी लोग जुड़ जाएंगे एक बार, है ना। तो दोस्त आज क्लास को शुरू करेंगे और एक बार सर क्या सभी लोग जुड़ जाएंगे। और भैया क्या एकदम बेहतर तरीके से बेहतरीन क्वेश्चन है ना, क्वेश्चन का बहुत बेहतरीन कारवां चलेगा, बेहतर क्वेश्चन, बेहतरीन क्वेश्चन, बढ़िया बढ़िया, है ना। <clears throat> Welcome welcome welcome, good evening है, गुड इवनिंग है, गुड इवनिंग है सभी को। हर हर महादेव, हर हर महादेव है, क्या बात है। चलो तो भैया क्या सबसे पहले क्लास शुरू करने से पहले हम भैया रीति को फॉलो करेंगे, है ना। तो सर क्या दोनों हाथों को उठाकर कहा जाएगा ओम नमः पार्वते पतये, हर हर महादेव, हर हर महादेव। और आइए आज क्लास शुरू करते हैं। सर जी एसी थोड़ा चालू कर दीजिएगा, है ना, <clears throat> क्योंकि आज कमरे का तापमान बढ़ने वाला है। चलो तो भैया क्या इक्यावन सौ क्वेश्चन देखो, ये भी ये भी नहीं मानता है, ये पांच हजार लिख रहा है। इक्यावन सौ प्रश्नों की श्रृंखला में आप सभी का स्वागत है और मैं विवेक सिंह स्वागत करता हूं। सर आप सभी के सामने पहला सवाल, और पहला सवाल पढ़ते ही सर क्या आप सभी को पोल भी दिया जा चुका है। सवाल पढ़ते हैं कि कौन सा पदार्थ प्रकाश संश्लेषण के द्वारा द्वारा दौरान अपचयित होता है। बहुत प्यारा सवाल है, सवाल बहुत प्यारा है। सवाल कह रहा है सर क्या कौन सा वो पदार्थ है जो रिड्यूस्ड होगा, अनडाइजेस्ट होगा ड्यूरिंग the photosynthesis. Photosynthesis दौरान इसमें से वो कौन सा पदार्थ है जिसका रिडक्शन किया जाएगा, जिससे सर क्या जो अपचयित रह जाएगा, जरा मुझे बताओ वो कौन सा पदार्थ है जो अपचयित रह जाएगा। बढ़िया, ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस अपचयित कौन सा रहेगा बताओ सर, अनडाइजेस्टेड या फिर सर क्या रिड्यूस्ड, कौन है जो रिड्यूस्ड रहेगा। आइए आप सभी के आंसर आना चालू हो गए हैं, देखते हैं सवाल। सर को फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेसिस होता क्या है sir? Six C O two plus twelve H two O क्या बनाता है दोस्त? ये ये बनाता है क्या? ये बनाता है C six H twelve O six plus six O two. Sir देखो जो एच टू ओ है, एच टू ओ से जल प्राप्त हो गया, ठीक है, एच टू ओ से जल प्राप्त हो गया। ग्लूकोज क्या हुआ, ये तो प्रोडक्ट हो गया, और ये क्या हो गया, ये बाई प्रोडक्ट हो गया। तो रिड्यूस्ड होने के लिए कौन बचा? सिर्फ और सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड। तो कार्बन डाइऑक्साइड का रिडक्शन होता है किसमें सर? आपके फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया में, जिसके द्वारा पौधे क्या करते हैं, भोजन को बनाते हैं। तो इसका जो बिल्कुल सही उत्तर बनता है सर क्या, बिल्कुल सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, शत प्रतिशत बच्चे, शिल्पी और रानी, क्या बात है, शिल्पी और रानी बच्चों ने दोनों की आंसर शत प्रतिशत, क्या बात है। हैं, पुलवा आज कुछ घबराएगा क्या? निम्नलिखित में से कौन सा केमिकल चेंज नहीं है? इसमें से वो कौन है जो कि एक केमिकल चेंज नहीं है? इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ वाटर, लोहे में जंग का लगना, कोयले का जलना या तरल नाइट्रोजन का वाष्पीकरण। अच्छा सवाल है और सवाल को पढ़िएगा फिर बनाइएगा, है ना। देखो गलत करने वाले बच गए पिछले सवाल में, पर यहां नहीं बचेंगे, यहां बिल्कुल नहीं बचेंगे। बड़ा प्यारा सवाल है। सवाल कहता है क्या दूसरा सवाल कहता है क्या? सवाल पर ध्यान दीजिए सर, सवाल क्या कहता है? सवाल कहता है, बड़ा प्यारा सवाल है, बड़ा सिंपल सवाल है, साधारण सवाल है कि इनमें से कौन सा एक केमिकल चेंज नहीं है। सर यहाँ पे जो केमिकल चेंज है वो कौन सा नहीं है, ध्यान दोगे सर। यहाँ पे अगर केमिकल चेंज के बारे में बात की जाएगी सर, देखो तरल नाइट्रोजन का वाष्पीकरण, जो आपका नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन क्या हुआ, वेपराइज हुआ, क्या हुआ, वाष्पीकृत हुआ, वाष्पीकृत हुआ। फिर इसका क्या करेंगे, इसका संघनन कर देंगे, क्या करेंगे, इसका कंडेंसेशन, संघनन करके दोबारा हम उस नाइट्रोजन को प्राप्त कर लेंगे। तो यानी सर क्या, यह क्या है, यह आपका एक फिजिकल चेंज है जहां पे प्रोडक्ट से रिएक्टेंट, उत्पाद से हमने अभिकर्मक को प्राप्त कर लिया है। तो यहां पर जो उत्तर होगा, उत्तर क्या होगा सर, उत्तर आपको निरुत्तर रखेगा, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। जहां पर सनी कुमार, ये पोल आज कुछ गड़बड़ है, पोल में कुछ तो दिक्कत है, <clears throat> पोल में कुछ तो दिक्कत है, <clears throat> क्या है पोल के साथ आज? नेक्स्ट क्वेश्चन मालूम चलेगा क्या है पोल के साथ। निम्नलिखित में से किसमें एक रासायनिक प्रक्रियाशील शामिल होती है? Which one of the following does not involve a chemical process? इसमें से किसमें एक रासायनिक प्रक्रिया शामिल नहीं होती है? वो क्या है दोस्त जिसमें आपका केमिकल प्रोसेस शामिल नहीं है, जरा मुझे बताओ। हम्म, पोल में गड़बड़ है थोड़ा सा, चेंज करेंगे इसको भी। Sir digestion of food in your body, process of respiration, burning of candle wick when heated या melting of candle wax on heating. इसमें से कौन है दोस्त जो कि आपका एक केमिकल चेंज नहीं है, जरा मुझे बताओ सर। रासायनिक प्रक्रिया शामिल नहीं होती है। अब इसको चेंज करेंगे, है ना, थोड़ा सा गड़बड़ है यहाँ पे, कोई बात नहीं, हाँ ये हटेगा, कोई बात नहीं, इसको हटाएंगे। हाँ, चलिए आप इसका आंसर करिएगा, तब तक मैं सर क्या, मैं इस पोल को हटाता हूँ, ठीक है। मैं इस पोल को क्या करता हूँ दोस्त, मैं यहाँ से इस पोल को क्या करता हूँ, एक सेकंड, आइए आइए देखते हैं। चैनल कौन सा भाई, किस पे पढ़ा रहे हैं हम? पढ़ा रहे हैं Bihar Exams Wallah पे। किस पे सर, कौन सा चैनल है हमारा? Bihar Exams Wallah. कहाँ गए भैया? यूपी Bihar Exams Wallah, ठीक है। और क्लास कौन सी है हमारी सर, क्लास कौन सी है हमारी?
Science practice set Bihar police constable, अब शायद ये काम करेगा, ठीक है। स्टार्ट करते हैं, यहाँ से आते हैं और आइए सर आपका आंसर करते हैं। निम्नलिखित में से किसमें एक रासायनिक प्रक्रिया शामिल नहीं है? The option number D will be the correct answer. यहां पर melting of candle wax on heating. Sir देखो, <clears throat> जब आप सर क्या देखो, जो आपका मोम है ना, मोम, मोम को जब आप क्या करोगे, गर्म करोगे, गम गर्म करोगे, तो गर्म करके क्या होगा सर, मोम पिघल जाएगी। और मोम पिघल कर क्या बनाएगी, क्या बनाएगी सर, तो मोम पिघल कर मोम को ही बनाएगी। यानी हमने इस प्रोडक्ट से सर क्या, इस रिएक्टेंट से उस प्रोडक्ट को और उस प्रोडक्ट से उस रिएक्टेंट को हमने प्राप्त कर लिया, जहां पे ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। प्रकाश संश्लेषण में रोशनी किस ऊर्जा में परिवर्तित होती है? जो लाइट है सर देखो, लाइट किस में चेंज होती है सर, जो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया है इसमें रोशनी किस में चेंज होती है? ताप ऊर्जा में, हीट ऊर्जा में, यांत्रिक ऊर्जा में, रासायनिक ऊर्जा में। सर देखो जो ताप ऊर्जा है, ताप ऊर्जा किस में चेंज होती है आपके किस में दोस्त, जो आपका प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया है। प्यारा सवाल है, आसान सवाल है, और इस सवाल में जरा मुझे आंसर करिएगा सर क्या जो आपकी रोशनी है ये किस ऊर्जा में चेंज होती है, जरा मुझे बताइएगा, है ना। बढ़िया, कमेंट फ्रीज हो गए हैं, है ना, कमेंट फ्रीज हो रहा हूँ, कमेंट यहाँ फ्रीज हो ही जाते हैं मेरे क्लास में, इस तरीके से होता ही है भैया। क्या हमारी क्लास में कमेंट फ्रीज हो ही जाते हैं, आप लोग कमेंट करते हो, देख रहे हो कमेंट ही फ्रीज हो गए हैं। मतलब भर भर के हमें प्यार देते हो ना मुझे मेरी क्लास में कि कमेंट ही फ्रीज हो जाता है। चलो कोई बात नहीं। देखिए सर क्या, तो प्रकाश संश्लेषण में जो रोशनी है, रोशनी किसमें चेंज होती है दोस्त, तो यह आपके रासायनिक ऊर्जा में, केमिकल एनर्जी में। सर किसमें, रासायनिक ऊर्जा में, जहां पर नेहा कुमारी, पिंटू, बॉबी, जया, मीनाक्षी ओझा, इनका बिल्कुल सही है सर क्या रासायनिक ऊर्जा में चेंज होती है। होता क्या, सिंपल सी बात है, हमने वही कहा कि सर क्या सिक्स सी ओ टू कर दिया, ट्वेल्व एच टू ओ कर दिया, क्या देगा सर, ये देगा C six H twelve O six plus six O two. और सिंपल सी बात है, यहां सनलाइट गिरती है और सनलाइट किसमें, इस रसायन को बनाएगी। सर क्या रासायनिक ऊर्जा में चेंज हो जाएगी। नेक्स्ट जो, निम्नलिखित में से किस प्राकृतिक स्रोत को दबी हुई रोशनी कहते हैं? Which one of the following natural source, natural source को क्या कहते हैं हम दोस्त, सबड्यूज्ड लाइट कहते हैं। किसे कहते हैं सबड्यूज्ड लाइट? बहुत अच्छा सवाल है। इसमें से किस प्राकृतिक स्रोत को सर क्या दबी हुई रोशनी कहते हैं? सोना, चांदी, कोयला या शैल गैस? तो सर वो कौन सा है जो कि क्या है जिसे हम दबी हुई रोशनी कहते हैं, ऐसी रोशनी जो दबी हुई है। सर को यहाँ पे ना अगर आप थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाओगे, थोड़ा सा सवाल बन जाएगा, सवाल बन जाएगा। क्या बात है एंग्री, बहुत बढ़िया। थोड़ा सा आप कॉमन सेंस लगाना, सवाल सर क्या झम से बनेगा। देखो कैसे बनेगा, देखो सर दबी हुई रोशनी, लाइट, लाइट की बात कर रही है, लाइट, लाइट, लाइट का संबंध सर क्या हम इलेक्ट्रिसिटी से एक बार लगा लेते हैं, विद्युत से लगा लेते हैं। और ये क्या कोयला क्या है, कोयला, कोयला सर क्या फॉसिल फ्यूल, जीवाश्म के रूप में, किस रूप में, तो जब जीवाश्म कहीं दबे थे सर क्या, तो वो कोयला बने हैं, कोल बने हैं। सिंपल सी बात है कोयला, ठीक है, सिंपल सी बात है कोयला।
कॉमन सेंस से सवाल बन जाता, जहां पर अड़तालीस प्रतिशत बिल्कुल सही है। हिमांशु, किशन, चंदन और भी सर क्या बहुत सारे मेरे दोस्त होंगे। नेक्स्ट, रासायनिक दृष्टि से सिंदूर क्या है? हाँ जी, एक चुटकी सिंदूर की कीमत तुम क्या जानो विवेक बाबू। कैल्शियम कार्बोनेट है, पोटेशियम नाइट्रेट है, मर्क्यूरिक सल्फाइड है या आपका सोडियम क्लोराइड है। बताइए सर इसमें से वर्मेलियन सिंदूर क्या है? बताइए सिंदूर क्या है दोस्त, बड़ा प्यारा सवाल है। हाँ जी, एक चुटकी सिंदूर की कीमत तुम क्या जानो रमेश बाबू। हाँ अच्छा सवाल है, बनाइएगा। <clears throat> विलेज वाला अंग्रेजी, मोहिनी, एस के आर, रुस्तम, खुशी। देखिए बड़ा बड़ा प्यारा सवाल सर। देखो कैल्शियम कार्बोनेट क्या है, इसे कहा जाएगा चूना पत्थर। क्या कहा जाएगा दोस्त इसे? इसे कहा जाएगा चूना <clears throat> पत्थर। पोटेशियम नाइट्रेट क्या है सर? ये आपका शोरा है, शोरा K M N O three, K M K N O three, potassium permanganate नहीं, K N O three. Mercuric sulphide H G S, H G S जो गैलेना से प्राप्त होगा, जो किससे प्राप्त होगा? गैलेना। और गैलेना किसका ओर है? मरकरी का अयस्क है। सोडियम क्लोराइड ये क्या है दोस्त? ये तो कॉमन सॉल्ट है, एन ए सी एल है, साधारण नमक है। तो यहां पर आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही बैठता है। कितनों ने सही किया देखा जाए। यहां पर सर क्या इस सवाल को बयासी प्रतिशत ने बनाया है। यहाँ पे कूल कॉप है, कुंदन है, सुशील माशी है और बहुत सारे दोस्त हैं। नेक्स्ट आ जाओ, कांच का कौन सा प्रकार ऊष्मारोधी है? ऊष्मारोधी कांच कौन सी है? वो कौन सी कांच है जो सर क्या जो आपको सर याद रखोगे हीट को काट देगी। हाँ जी बढ़िया सर, क्लियर नहीं दिख रहा है मुकेश बाबू, तुम्हारा आई विजन सिक्स बाई सिक्स नहीं है, चेक करवाओ डॉक्टर को, दिक्कत हो जाएगा नहीं तो मेडिकल में, मेडिकल में दिक्कत हो जाएगा बाबू, ठीक है बढ़िया। एंग्री अनु डी, रोशन, जंग अयवर्दी, जंगे वर्दी, क्या बात है। सोनी कुमारी, देखिए सर ऊष्मा प्रतिरोधी हीट रेजिस्टेंस कौन सा है दोस्त? सर ये जो पायरेक्स ग्लास है ना, पायरेक्स, पायरेक्स क्या है सर? हीट रोधी है। क्रुक्स के ऑप्शन में है ही नहीं, आसान हो गया। सर ये जो क्रुक्स है, क्रुक्स, क्रुक्स को क्या कहते हैं? क्रुक्स, क्रुक्स जो है ये यूवी रेजिस्टेंस है, यूवी। और पायरेक्स क्या है सर? हीट रेजिस्टेंस है। फ्लीट कांच से क्या बनता है सर? इससे बनते हैं लेंस। इससे क्या बनते हैं दोस्त? इससे बनते हैं लेंस, लेंस बनते हैं। तो यहां पर आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। जहां पर सत्तावन प्रतिशत बच्चे, आपकी पढ़ाई अच्छी हो रही है, रूपल, एंग्री, सोनाली, बढ़िया दोस्त। नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट सवाल कि एप्सम का औद्योगिक नाम क्या है? अच्छा सवाल है। एप्सम एक क्या होता है? एप्सम एक सॉल्ट होता है, एक नमक होता है। इसका औद्योगिक नाम क्या है? हाँ जी, इसका औद्योगिक नाम क्या होता है एप्सम सॉल्ट का, बताइए क्या होता है सर एप्सम सॉल्ट का औद्योगिक नाम?
बढ़िया बढ़िया सवाल है दोस्त, बनाइएगा एकदम एकदम सर क्या झमाक से बनाइएगा। सर देखिए जो एप्सम सॉल्ट है, एप्सम सॉल्ट का औद्योगिक नाम क्या है? What is the chemical name of Epsom salt? Sir ये सॉल्ट है, नमक है। सर नमक की बात हो रही है, नमक की, नमक एप्सम सॉल्ट। एप्सम सॉल्ट कैसा नमक है सर? ये मैग्नीशियम सल्फेट है, M G S O four, M G S O four है। मैग्नीशियम सल्फेट एप्सम सॉल्ट को कहते हैं, याद रखोगे। लेड ऑक्साइड नहीं होगा, लेड परऑक्साइड नहीं होगा, फेरस सल्फेट नहीं होगा। यहां पर ऑप्शन नंबर पहला बिल्कुल सही हो जाएगा। क्या सर? बिल्कुल सही हो जाएगा। जहां पे छियालीस प्रतिशत कूल कॉप, सपना, प्रतिमा याद रखिएगा, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आ जाओ कि छाया की गठन किसके द्वारा समझाया जा सकता है? छाया का गठन किसके द्वारा समझाया जा सकता है? डायरेक्ट प्रोपगेशन ऑफ लाइट, प्रकाश का सीधा प्रसार, परावर्तन, अपवर्तन, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। छाया कैसे बनेगी बताओ सर? छाया, छाया कैसे बनेगी, कैसे छाया बनेगी बताओ? अच्छा सवाल है। <clears throat> के के चौधरी, जीवन कुमार। तो ये छाया का गठन, छाया कैसे बनता है? जैसे मान लो सर क्या मैं खड़ा हूं, मैं खड़ा हूं, अब मेरी छाया सर के आसपास कहीं बन रही होगी। क्यों बन रही है? मुझ पर लाइट पड़ी, मुझ पर लाइट पड़ी, लाइट टकराकर वापस चली गई। क्या हुआ? रिफ्लेक्शन हुआ। क्या हुआ सर? रिफ्लेक्शन है क्या ऑप्शन में? ऑप्शन नंबर बी, परावर्तन। परावर्तन की घटना के द्वारा सर, किसके द्वारा? परावर्तन की घटना द्वारा ये क्या हो जाएगा दोस्त? तो यहां पर आप क्या देख पाओगे? छाया गठन देख पाओगे, जहां पे आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्या सही होगा दोस्त? आपका ऑप्शन नंबर बी, जहां पर चौबीस परसेंट बच्चे हैं। अंजलि, रामराज, मुकेश, क्या बात है। नेक्स्ट आ जाओ सर, देखो इंद्रधनुष में सबसे ऊपरी भाग में कौन सा रंग होता है? अच्छा सवाल है, रेनबो से क्वेश्चन है। सर देखो जब इंद्रधनुष बनता है, इंद्रधनुष, इंद्रधनुष में ऊपरी भाग में क्या होता है? हाँ जी चलिए बढ़िया, इंद्रधनुष में सबसे ऊपरी भाग में क्या होता है बताइए दोस्त, कौन सा रंग होता है? देखो सर, देखो जो रेनबो है, रेनबो, रेनबो कैसे बनता है समझिएगा। रेनबो में दो बार क्या होगा दोस्त? दो बार, दो बार अपवर्तन होता है, दो बार अपवर्तन की घटना होती है, और एक बार क्या होता है दोस्त? टी आई आर होता है। क्या होता है दोस्त? एक बार टी आई आर होता है। क्या होता है दोस्त? दो बार अपवर्तन होता है, एक बार टी आई आर होता है, जिससे क्या बनता है दोस्त? जिससे आपका इंद्रधनुष बन जाता है। क्या बनता है? इंद्रधनुष। और इंद्रधनुष में सर कौन सा होगा? सर इंद्रधनुष में आप याद रखेंगे वॉयलेट टू रेड, कैसा? प्राइमरी रेनबो। और यहां पर यह वॉयलेट टू रेड उल्टा बनता है। कैसे बनेगा उल्टा? विबग्योर, विबग्योर बनेगा, यानी वॉयलेट टू रेड होगा तो जहां पर आपका लाल बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सर क्या कौन सा रंग ऊपरी भाग में होता है? सर क्या आपका लाल, जहां पर अंठावन प्रतिशत। कूल कॉप, चंदन, एंग्री और भी बहुत सारे मेरे लाडले हैं। नेक्स्ट आ जाओ सर रेटिना पर नेत्र द्वारा निर्मित प्रतिबिंब कैसा होगा? हमारी रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब कैसा होता है? सर सिंपल सा सवाल है, एकदम सिंपल है। देखो ये सवाल एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछा जाता है और इसको करने के लिए सर क्या हमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट मिक्स नहीं करने पड़ेंगे। सिंपल सवाल है सर, क्या हमारी आंखें कैसे बिहेव करती हैं? पहले मैं ये जानना होगा हमारी आंखें किसकी भांति बर्ताव करती हैं। सर हमारी जो आंखें होती हैं यह उत्तल लेंस की भांति बर्ताव करती हैं। किसकी भांति सर? यह उत्तल लेंस की भांति बर्ताव करती हैं। उत्तल लेंस यानी क्या दोस्त? यानी कॉन्वेक्स लेंस। हमारी जो आंखें हैं, हमारी आंखें किसकी भांति बर्ताव करती हैं? तो ये उत्तल लेंस की भांति बर्ताव करती हैं। और उत्तल लेंस से कैसी इमेज बनेगी? जैसी अवतल दर्पण से बनेगी। और अवतल दर्पण और उत्तल लेंस से कैसी इमेज बनती है सर? सीधी इमेज बनती है, सॉरी सर क्या रियल इमेज बनती है, रियल बनता है और रियल के साथ साथ इन्वर्टेड बनता है, उल्टा बनता है और उल्टा के साथ साथ आपका वास्तविक इमेज बनता है। याद रखोगे सर कैसा वास्तविक बनेगा और कैसा बनेगा सर? याद रखोगे रियल एंड इन्वर्टेड, वास्तविक उल्टा छोटा। हाँ बिल्कुल, फिर याद रखेंगे सर क्या स्मॉलर देन द ऑब्जेक्ट। ठीक है, चलिए बढ़िया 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 बढ़िया। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? रियल हो जाएगा, इन्वर्टेड हो जाएगा, स्मॉल। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। यहाँ पर उनचास प्रतिशत है। सोनाली है, प्रतिमा है, कूल कॉप है। अच्छा सवाल है। नेक्स्ट आ जाओ, लेंस किससे बनता है? सर देखिए हमारी आंखों में जो लेंस लगा होता है, हमारी आंखों का जो लेंस होता है या जो लेंस, हम सर कुछ मैंने एक चश्मा पहना है, अब इसमें एक में लेंस होगा, किसी में लेंस नहीं होगा, कोई एक बात है। आंखों में लेंस लगता, लगता है ना कि आंख में लगा के लेंस नीला नीला गोरी तबाह के लुक जिला है ना। सर क्या what is the lens made of? Pyrex का बनेगा, फ्लीट का बनेगा, साधारण का बनेगा या कोबाल्ट का बनेगा? बड़ा सिंपल सवाल है, बड़ा सिंपल सवाल है। अजी बढ़िया। सर देखो आंखों में प्रयोग होने वाला जो लेंस है वो किसका बना होता है? <clears throat> देखिए आंखों में जो लेंस प्रयोग होता है उसको वो किसका होता है दोस्त? वो फ्लीट ग्लास होता है, फ्लीट ग्लास, फ्लीट ग्लास या उसे कहते हैं क्राउन ग्लास। फ्लीट या क्राउन ग्लास, फ्लीट ग्लास या जो क्राउन ग्लास होता है इसका क्या बना होगा सर? इसका आपका लेंस बना होता है। Option number B is the correct answer. Option B यहां पर बिल्कुल सही है, जहां पर अड़तालीस प्रतिशत है। साहिल है, एंग्री है, कुंदन है, क्या बात है। नेक्स्ट आ जाओ, किस गैस के गंध सड़े हुए अंडे के जैसे होती है? वो कौन सी गैस है जिसकी स्मेल सर क्या सड़े हुए अंडे जैसी होगी? Hydrogen sulphide, sulphur trioxide, sulphur dioxide या कार्बन मोनोऑक्साइड। वो कौन सी गैस है जिसकी स्मेल कैसी होती है दोस्त? जिसकी स्मेल सड़े हुए अंडे जैसी होगी, बताइए सर वो कौन सी गैस है <clears throat> जिसकी स्मेल सर क्या होती है? सड़े हुए अंडे जैसी होती है, बताइए <clears throat> किसकी स्मेल सर क्या सड़े हुए अंडे जैसी होती है? बढ़िया, देखो सर, सड़े हुए अंडे जैसे किसकी स्मेल होती है? कार्बन मोनोऑक्साइड स्मेल ही नहीं होती, सल्फर डाइऑक्साइड नहीं, ट्राइऑक्साइड नहीं, हाइड्रोजन सल्फाइड, the the sir क्या, the H two S, hydrogen sulphide, the H two S, जिससे आपका तांबा हरा हो जाता है, चांदी काला हो जाता है, हाइड्रोजन सल्फाइड H2S गैस है, जहां पर ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। कितनों ने बनाया सर देखते हैं, केवल और केवल सात प्रतिशत है। जहां पर एंग्री अनु, क्या बात है, शैलेंद्र कुमार, सतीश पासवान और बहुत सारे मेरे दोस्त हैं। नेक्स्ट आ जाओ, लाल मिट्टी का रंग लाल क्यों होता है? तो देखो लाल मिट्टी का रंग लाल क्यों होता है सर? देखो due to the presence of magnesium in abundance, due to the presence of BE accumulated humus, संचित ह्यूमस की मौजूदगी से, due to the presence of iron oxide या due to the presence of abundant phosphate. बताइए सर कैसे होता है सर, क्यों होता है, क्यों होता है सर, बताओ सर, बताओ क्यों होता है। देखो लाल मिट्टी सर, को लाल मिट्टी का रंग लाल कैसे होगा? और एक होता है सर क्या लाल समुद्र है, द रेड सी है, लाल समुद्र है। लाल समुद्र का रंग शैवाल की वजह से है। शैवाल कौन शैवाल? द ट्राइकोडेस्मियम एरिथ्रियम। जबकि लाल मिट्टी, लाल मिट्टी में क्या होता है दोस्त? आयरन ऑक्साइड मौजूद होता है। क्या मौजूद होता है सर? लाल मिट्टी में आपका आयरन ऑक्साइड मौजूद होगा और इसकी मौजूदगी से आप याद रख पाओगे सर क्या, तो जो आपकी मिट्टी है, मिट्टी का रंग क्या होगा? लाल हो जाएगा आयरन ऑक्साइड की मौजूदगी से। जहां पर ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, संतावन प्रतिशत। कूल कॉप, गोल्डी, मुकेश, बढ़िया। नेक्स्ट देखिए सर, निम्नलिखित में से कौन सी गैस सबसे ज्यादा विषैली है? इसमें से वो कौन सी गैस है जो सबसे ज्यादा विषैली है? हाँ जी, इसमें से वो कौन सी गैस है जो सबसे ज्यादा विषैली है? Carbon dioxide, carbon monoxide, nitrogen या हाइड्रोजन। वो कौन सी गैस है जो सबसे ज्यादा विषैली हो जाएगी, पॉइजनस होगी? एक आसान सवाल है, यूं बनना चाहिए, बनेगा ना? हम्म, बनना चाहिए। देखो क्या कह रहा है सर, देखो कह रहा है कि सबसे ज्यादा विषैली कार्बन डाइऑक्साइड नहीं सर, ये तो गर्मी लाती है, तो गर्मी गर्मी के लिए है, ग्लोबल वार्मिंग है, इसके लिए हो जाएगी, याद रखोगे। सर कार्बन मोनोऑक्साइड बिल्कुल सही बात है सर, क्यों? क्योंकि हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन से सबसे जल्दी कार्बन मोनोऑक्साइड मिल जाती है। हीमोग्लोबिन देखो, हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन तो मिलता है, याद रखोगे हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन तो मिलता है, लेकिन उससे ज्यादा तेजी से कार्बन मोनोऑक्साइड, वो आपने सुना होगा ना कि मोहब्बत की नाव में उस दिन ही छेद हो जाता है जिस दिन लड़की अपने से खूबसूरत दोस्त से मिला देती है। तो हीमोग्लोबिन तो ऑक्सीजन के साथ मिलना चाहिए था, लेकिन इससे खूबसूरत कौन है? कार्बन मोनोऑक्साइड तो मिल जाती है, जो कि एक बहुत ज्यादा विषैली गैस है, जिसे हम दम घोटू गैस भी कहते हैं। कैसी गैस कहते हैं इसे हम? इसे हम दम घोटू गैस भी कहते हैं, किसे? आपके कार्बन मोनोऑक्साइड को। The option number B will be the correct here, B बिल्कुल सही हो जाएगा। जहां पर अस्सी प्रतिशत चंदन, रामराज, अमन, स्टेन, क्या बात है स्टेन साहब, बहुत दिनों बाद। गंदे सार्वजनिक मूत्रालय में कौन सी गैस निकलती है? तो देखो जो आपके सार्वजनिक मूत्रालय होते हैं, मूत्रालय से कौन सी गैस निकलती है? हाँ जी, गंदे सर क्या गंदे सार्वजनिक मूत्रालय से कौन सी गैस निकलती है? हाँ जी बताइए, गंदे सार्वजनिक मूत्रालय से वो कौन सी गैस है जो निकलती है? हाँ जी बताइए कि गंदे सार्वजनिक मूत्रालयों से वो कौन सी गैस है जो निकलती है, जरा मुझे बताओ। बढ़िया, प्रेरणा सिंह बढ़िया, सोनू कुमार गौतम, सोनाली, पुष्पांजलि, ज्योतिक, आशुतोष राणा। चलिए देखिए सर, सर कौन सी गैस निकलती है आप सभी को पता है सर। देखो हम क्या करते हैं, हमारी बॉडी में मौजूद है अमोनिया, हमारी बॉडी में मौजूद है अमोनिया, लिवर चेंज करेगा यूरिया में, यूरिया में लिवर चेंज करेगा यूरिया में, इसे सर क्या किया जाएगा, किडनी द्वारा शरीर से बाहर कर दिया जाएगा, किडनी बाहर निकाल देगी, बाहर निकालेगी यूरिया को, लेकिन यूरिया की सबसे गंदी आदत ये दोबारा अमोनिया में चेंज हो जाता है, तो अमोनिया की वजह से गंध आती है। आप देखे हो कि सर आप जब पेशाब करते हो तब स्मेल कभी नहीं आएगा, क्योंकि तब हम यूरिया बाहर निकालते हैं, लेकिन अगर वही पेशाब कुछ देर तक इकट्ठा हो गया तो वहां से स्मेल आएगी, क्योंकि वो यूरिया फटाक से अमोनिया में चेंज होता है। So the ammonia is the correct answer, याद रखिएगा अमोनिया। और पेशाब का रंग यूरोक्रोम के कारण, pH value 6.0, pH value 6.0। Sahil, Ramraj, Karambir Singh Rajput, बढ़िया है। नेक्स्ट सवाल देखिए कि किस अम्ल का उपयोग लेड स्टोरेज बैटरीज में करते हैं, वो कौन सा ऐसा अम्ल है जिसका प्रयोग हम सर क्या लेड स्टोरेज बैटरी, सर देखो lead storage battery, lead storage battery में क्या करते हैं याद रखोगे, लेड को स्टोर करते हैं, जिसमें कैथोड आपका कॉपर होगा, एनोड आपका जिंक होगा, और इसकी शक्ति होती है सर कितनी, डेढ़ वोल्ट की, डेढ़ वोल्ट की शक्ति होती है लेड स्टोरेज बैटरीज की, ठीक है। अब यहाँ पे किसका प्रयोग करोगे, कौन सा अम्ल, भैया गंगा जल कहते हैं ना सर, क्या सब पवित्र कर देंगे, सब पवित्र कर देंगे सर, क्या याद रखोगे एच टू एस ओ फोर है क्या कहीं, sulphuric acid, the H two S O four, the H two S O four का प्रयोग करते हैं वहां पे, किसका प्रयोग करते हैं, H two S O four. Sir ये जो एच टू एस ओ फोर है ये सबसे प्रबल अम्ल नहीं है, याद रखिएगा, it is not the one of the strongest acid, नहीं दोस्त, ये अम्लों का राजा लेकिन जरूर है, इसे किंग ऑफ केमिकल कहते हैं, अम्लों का राजा कहते हैं, इसे क्या कहते हैं, इसे विट्रियोल का तेल कहते हैं, ऑयल ऑफ विट्रियोल कहते हैं। सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड कौन सा है, एच सी एल। भैया कहां पे है, भैया हमारे पेट में है, पेटे में लेकर घूम रहे हैं एच सी एल को, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, और सबसे वीक कौन सा है, एसिडिक, सबसे वीक एसिडिक, एसिडिक सबसे वीक है, जहां पर आपका answer option number one sulphuric acid हो जाएगा। सड़सठ प्रतिशत बच्चों का बिल्कुल सही है। कूल कॉप है, रानी है, रूबी है, क्या बात है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट कहता है कि किस गैस के जलीय विलयन का तेज अम्लीय गुण होता है। वो सर क्या, देखिए सर क्या कह रहा है सर, कह रहा है सवाल, सवाल बड़ा प्यारा सा पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से किस गैस का जलीय विलयन क्या होता है दोस्त, एक्वा सॉल्यूशन तेज अम्लीय गुण, मतलब स्ट्रॉन्ग एसिड हो जाएगा। वो कौन सी गैस है जिसे सर क्या, जिसका जलीय विलयन, जिसका याद रखोगे एक्वा सॉल्यूशन बहुत ज्यादा एसिड हो जाएगा, बताओ दोस्त। बढ़िया बढ़िया।
शानदार, बताइए <clears throat> कौन सा है दोस्त? सर देखो तेज अम्लीय गुण, सर देखो एक्वा सॉल्यूशन, आइए सर मिलाते हैं, मिलाते हैं सर। देखिए एन एच थ्री है, एच टू ओ मिलाओगे एच एन ओ थ्री मिल जाएगा, फॉस्फीन है नहीं दोस्त। सर ये दिख रहा है क्या? ये दिख रहा है बिल्कुल। सर ये क्या है? सल्फर डाइऑक्साइड है, एस ओ टू है, इसमें क्या मिला दो? इसमें एच टू ओ मिला दो, क्या बन जाएगा दोस्त? एच टू एस ओ फोर बन जाएगा दोस्त, जो कि क्या है, बहुत अम्लीय गुण का है, तेज अम्लीय गुण का है, जहां पे ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। जहां पर बावन प्रतिशत, बढ़िया आज पढ़ रहे हो तुम लोग, रामराज, एंग्री, अनु, नसरीन, प्रवीण, अरे इस तरीके से पढ़ते रहोगे ना, और मेरी बात मानो, ये जो इक्यावन सौ की सीरीज है इसको अगर कर लोगे ना, दुनिया में फिर कोई सवाल ही लगाना पड़ेगा, bihar police constable के कोई सवाल ही नहीं लगाना पड़ेगा। आतिशबाजी में हरा रंग किसके क्लोराइड के साथ होता है बताओ सर? सर देखो जो आतिशबाजी में हरा रंग है, हरा रंग, ठीक है, और यही पटाखे दिल्ली सरकार ने बैन कर दिए हैं, इसी के पटाखे दिल्ली सरकार ने बैन कर दिए हैं, एकदम बैन कर दिए हैं। बताओ सर क्या हो जाएगा दोस्त? सर ये कहता है क्या, आतिशबाजी है ना, आतिशबाजी याद रखोगे भैया, ब्याह हुआ होगा एकदम धुआं धुआं कर देंगे, है ना, है? कहते हैं ना कि ब्याह होगा तो उस दिन धुआं धुआं हो जाएगा। देखो सर कहता है क्या सर, कहता है कि आतिशबाजी में हरा रंग, सिंपल सी बात सर को दो सॉल्ट होते हैं, सॉल्ट दो होते हैं याद रखिएगा, और यही सवाल पूछता है, पटाखों में नमक होता है, एक कौन सॉल्ट होता है, एक बेरियम सॉल्ट होता है, बेरियम, जो क्या करता है, जो हरा रंग लेके आएगा। एक होता है दोस्त स्ट्रॉन्शियम, एक होता है दोस्त स्ट्रॉन्शियम, जो क्या करता है दोस्त, जो याद रखोगे जो लाल रंग लेके आएगा। धुआं लेके कौन आएगा सर? धुआं लेके तो सोडियम लेके आएगा, धुआं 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 कर देंगे। एंटीमनी ग्लिटरिंग लेके आता है एंटीमनी, जहां पर बेरियम है जो हरे रंग को लेके आएगा और स्ट्रॉन्शियम लाल रंग को लेके आएगा, ठीक है। और ये सवाल बहुत ज्यादा पूछा जाता है, ऑप्शन नंबर सी चालीस प्रतिशत है, याद रखोगे। अभिषेक है, कुंदन है, एंग्री अनु है, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट आ जाओ सर, देखो केले के बीज क्यों नहीं होते? सर केला में बीज काहे नहीं होता है? सर याद रखोगे क्योंकि केले में बीजांड नहीं होता, क्योंकि केले में परागण नहीं होता, क्योंकि केले में पुंकेसर ही नहीं होता, या उपयुक्त में से कोई नहीं। सर केले में बीज क्यों नहीं होता? बहुत प्यारा सवाल है, और अगर ये सवाल आया ना परीक्षा में तो 90% बच्चे सर क्या तो टाइम बोल जाएंगे इस सवाल में, लेकिन तुम टै नहीं बोलोगे क्योंकि भैया क्या तुम विवेक सर से पढ़ रहे हो, तुम विवेक सर से पढ़ रहे हो। देखो सर केले में बीज क्यों नहीं? सर केले में बीजांड नहीं होते, बिल्कुल गलत बात है। केले में परागण ही नहीं होता, केले में पॉलिनेशन नहीं होता। सर हमारे हमारे यहाँ कहावत है कि आंगन में ना केले का पेड़ नहीं लगाना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये एक बार ही फलता है, एक बार ही फलता है। क्यों सर? क्योंकि उसके में पॉलिनेशन ही नहीं होगा, क्योंकि दूसरा कण वहां पे आए जाए कुछ होगा ही नहीं, जिस वजह से सर याद रखोगे कि केले में बीज नहीं होते, इस बात को आप सारे याद रखोगे, पॉलिनेशन नहीं होता। यहाँ पर तेईस परसेंट बच्चे बिल्कुल सही हैं। अनुराग हैं, अंजलि हैं, क्या बात है, क्या बात है अनु, क्या बात है, एकदम धुआं काटी हो तुम तो आज। बरगद के पेड़ के तने के नीचे लटकने वाली मोटी जड़ें क्या कहलाती हैं?
तो देखा होगा आपने कि बरगद के पेड़ पे ना सर कि टहनियों से ही जड़ें लटकती हैं, टहनी सर क्या टहनियों से जड़ें लटकती हैं, है ना। और आप रात में देखो, ओई दादा ये पर चुड़ैल भी आ, आई दादा ये पर भूत बा, कहते हैं ना हम लोग। तो बताओ सर वो क्या होता है, बताओ दोस्त वो क्या होता है? हाँ <clears throat> बताओ। कल एक लड़का कमेंट किया था क्लास में, मैंने, मैं सबके कमेंट पढ़ता हूँ दोस्त, याद रखोगे। तो कल मैंने ना एक बच्चे की कमेंट पढ़े, उस बच्चे ने कमेंट लिखा सर आप पढ़ाते तो बहुत अच्छा है पर ओवर एक्टिंग करते हैं, सही मेरे है, हैं? तो तुम लोग से प्यार है ना कि इमोशनवा ही कंट्रोल नहीं होता है, हम क्या करें, हम तो हैं बड़ा स्ट्रिक्ट है ना, लेकिन तुम लोग को देखते ही सर क्या तुम लोग में घुल मिल जाते हैं। आओ देखो सर क्या होता है। देखो बरगद के पेड़ में तने के नीचे सर को जो बरगद का पेड़ है सर देखो समझ रहा, देखो इस तरीके बरगद का पेड़ होता है और यहाँ से तना इसकी सर क्या जड़ें लटकती हैं, इस तरीके से जड़ें इसकी लटकती हैं। क्यों लटकती हैं? क्योंकि यहाँ पर याद रखोगे स्तंभ मूल होते हैं, कॉलम रूट होते हैं। याद रखो सर कैसे रूट होते हैं, कॉलम रूट्स होते हैं, इस बात को आप याद रखिएगा। कैसे रूट होते हैं, कॉलम रूट, जहां पर चौवालीस प्रतिशत अनुराग, आर्यन बाबू, अंजलि केशरी, क्या बात है। नेक्स्ट आ जाओ, निम्नलिखित में से कौन से जानवर रेशे को अच्छी तरह नहीं पचा सकते? बहुत प्यारा सवाल है, बहुत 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 प्यारा सवाल है। और ये सब ऐसे सवाल हैं दोस्त ना जो एकदम छप जाते हैं पेपर में, जो क्या होते हैं, जो पेपर में एकदम सर क्या होते हैं, छप जाते हैं। ये कुछ ऐसे सवालों में से एक सवाल है, ठीक है, ये कुछ ऐसे सवालों में से एक सवाल है जो कि सर क्या पेपर में छपेंगे और सब लोग सर क्या इसे मुंह ताकते रह जाएंगे, क्योंकि ये सब पढ़ाया थोड़ी जाता है। पढ़ाने वाले तो क्वेश्चन तो करवाता ही हूं मैं, ये सब क्वेश्चन पढ़ा नहीं सकता कोई, है ना। तो ये सब क्वेश्चन सर क्या आपके कैसे क्वेश्चन कहे जाएंगे, बड़े बढ़िया क्वेश्चन कहे जाते हैं, है ना। निम्नलिखित में से कौन सा जानवर ऐसे को अच्छी तरह से नहीं पचा सकता? तो याद रखेंगे सुअर जो है, सुअर है ना। देखिए दोस्त जो सुअर होता है, सुअर, सुअर याद रखो सर क्या, सुअर जो है ये रेशे को अच्छी तरीके से नहीं पचा सकता। सुअर एक ऐसा जीव है जो पसीना जिससे नहीं निकलता, जो स्वेट की फॉर्मेशन नहीं करता, ठीक है सर, स्वेट को फॉर्मेशन नहीं करता, याद रखोगे वो क्या है दोस्त, वो है सुअर, ठीक है। That is the option number D, पैंतीस प्रतिशत। क्या बात है, सोनाली, प्रिंस, विकास, अरे तुम हो क्या, आई दादा तुम हो, बहुत बढ़िया दोस्त, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट आ जाओ, हरे पौधे में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में क्या होता है? अच्छा सवाल है सर। को जो ग्रीन प्लांट्स है, ग्रीन प्लांट्स, ग्रीन प्लांट्स में फोटोसिंथेसिस में क्या होता है? नाइट्रोजन लेना और ऑक्सीजन छोड़ना, कार्बन डाइऑक्साइड लेना और ऑक्सीजन छोड़ना, ऑक्सीजन लेना और सीओ टू छोड़ना, और ऑक्सीजन लेना और नाइट्रोजन छोड़ना। सिंपल सवाल है, बन जाना चाहिए। गलती करने वालों को अपने आप को सर क्या करना, मोबाइल अपने कपार पे मार लेना। जिसका क्वेश्चन गलत होगा अपने सर क्या मोबाइल उठाना और कपार पे मार लेना। सबसे पहले स्टाइलिश सुजीत तुम मारना, है ना, कि तुम ऑप्शन डी कह रहे हो। अरे कौन सा ऐसा पौधा है जो नाइट्रोजन छोड़ता है बाबू? ऐसा कौन सा पौधा जो नाइट्रोजन छोड़ता है? <clears throat> सर कार्बन डाइऑक्साइड लेता है और ऑक्सीजन छोड़ता है कौन सर? जो पौधा है। ये दिन की बात है, दिन की बात है, रात में उल्टा हो जाएगा। रात में सर क्या, रा, रात में क्या हो जाएगा दोस्त, ये उल्टा हो जाएगा। जहां पर ऑप्शन नंबर सर क्या है यहाँ पर बी बिल्कुल बिल्कुल सही बनता है, याद रखोगे। तो नहीं एसी चला दे यार, हमको गर्मी लग रहा है।
सर क्या हो जाएगा यहाँ पे? यहाँ पे option B will be the correct answer, जहां पर सत्तर परसेंट बच्चे हैं। अनुराग, दिलकश, युवराज, है ना, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ। मां भांति, मां पौधे की भांति पौधा मिलता है। The plant is obtained like a mother. बहुत अच्छा सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है। सर देखो कि सर क्या कि मां भांति पौधा, जैसे मां भांति मतलब जैसे, जैसे देखो एक पेरेंट बॉडी है और उससे ही सर क्या बॉडी निकली है, तो वो किस में मिलेगा सर? तना काट के, बीजों से मिलेगा, इनमें से कोई भी नहीं, या इनमें से दोनों हो जाएगा। बताइए सर किससे हो जाएगा? देखो आपने एक चीज सुनी होगी वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, कायिक, कायिक प्रवर्धन सुना होगा, जिसे कहते हैं हम क्या, जिसे हम कहते हैं वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। इसमें क्या होता है, इसमें पत्तियों से नई पत्तियां निकलती हैं, तने को काट के नया पौधा बनाते हैं, इसे कहते हैं वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। जहां पे तना काट के सर क्या एकदम डिक्टो मिलेगा, याद रखोगे, तना काट के, तना काट के, ठीक है, याद रखो सर कैसा, तना काट के। और बीज से, बीज से सर क्या अलग अलग प्रकार के पौधे भी मिल सकते हैं, वही वैरायटी होगी लेकिन उसका शेप साइज अलग हो सकता है, कुछ बौना, नाटा, मोटा, टेढ़ा होगा, लेकिन इसमें ऐसा नहीं होगा। बयालीस प्रतिशत राजेश है, एंग्री है, आंचल है। नेक्स्ट आ जाओ। कोशिका में कौन सा कोशिकांग, कौन सा कोशिकांग ऐसा है जो एरोबिक रेस्पिरेशन द्वारा ऊर्जा उत्पादन संबंधित है? बढ़िया सवाल है, थोड़ा सा क्वेश्चन को घुमाया गया है, पर जो बच्चे पढ़ने वाले होंगे ना एक पल में पकड़ लेंगे सवाल को, एक पल में सवाल को पकड़ लेंगे। सवाल देखो कह क्या रहा है, सवाल कह रहा है एरोबिक रेस्पिरेशन, ऐसा रेस्पिरेशन जो किसकी मौजूदगी में हो, जो ऑक्सीजन की मौजूदगी में हो। ऑक्सीजन की मौजूद में, मौजूदगी में ग्लूकोज का आंशिक पाचन, पार्शियल डाइजेशन याद रखोगे, ठीक है सर। क्या राइबोसोम, न्यूक्लियस, माइटोकॉन्ड्रिया, न्यूक्लियोलस, ठीक है। गोलगप्पा भटूरा, आज मैं ना तुम्हें जलील करने के मूड में नहीं हूं, आज मैं पढ़ाने के मूड में हूं, वरना मैं तुम्हें तो अच्छे से जलील करता, लेकिन मैं तुम्हें जलील करने के मूड में बिल्कुल नहीं हूं आज, ठीक है। That is the mitochondria. Mitochondria जिसे क्या कहते हैं, जिसे power house of the cell कहते हैं, जो एरोबिक रेस्पिरेशन द्वारा क्या करता है, तो ग्लूकोज, ग्लूकोज टूटेगा और टूट के एटीपी के रूप में, एटीपी के रूप में ऊर्जा बनाएगा। और कितना एटीपी सर, तो 36 एटीपी ऊर्जा बनाएगा। इस बात को आप सारे याद रखोगे, ठीक है सर। क्या 36 एटीपी ऊर्जा बनाएगा, इस बात को आप याद रखिएगा, ठीक है। जहां पर पैंसठ प्रतिशत बच्चे हैं, रूबी है, अमन है, प्रवीण है, क्या बात है। नेक्स्ट आ जाओ। कोशिका का रसोई घर किसे कहा जाता है? बताइए सर, कोशिका का रसोई घर किसे कहते हैं? ल्यूकोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट या वैक्यूल्स, या वैक्यूल्स। रिक्तिकाओं को कहते हैं, आपके क्रोमोप्लास्ट को कहते हैं, क्लोरोप्लास्ट को कहते हैं या ल्यूकोप्लास्ट। तो देखो कोशिका का रसोई घर किसे कहा जाएगा? जहां पे फूड बनेगा, जहां पे क्या होगा दोस्त, जहां पे आपका फूड बन रहा है, फूड भोजन बन रहा है, उसे क्या कहा जाएगा? उसे कोशिका का रसोई घर कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा? कोशिका का रसोई घर। और ये क्लोरोप्लास्ट है जहां पे ये बात होती है, जहां पे फूड बनता है, याद रखोगे। That is the answer will be what? That is the answer will be chloroplast, याद रखिएगा, जो फूड में इस काम को करता है, याद रखिएगा। इसलिए इसको क्या कहते हैं?
तो कोशिका का रसोई घर कहा जाता है। ये आज थोड़ा सा कम नखरा खा रहा है, पर नखरा जरूर खा रहा है, है ना, कम खा रहा है लेकिन नखरा जरूर खाता है। ये इकसठ प्रतिशत बच्चे बिल्कुल सही कर रहे हैं। संजय हैं, अनुराग हैं और रामराज प्रजापति, नखरा तो कर ही रहा है। निम्नलिखित में से कौन अपनी सामाजिक व्यवस्था के लिए प्रसिद्ध है? इसमें से कौन है जो अपनी सामाजिक व्यवस्था के लिए प्रसिद्ध है? सर गाय, सर सुअर, सर मधुमक्खी, सर मछलियां, है ना। सर गाय है, सुअर है, मधुमक्खी है या मछलियां हैं जो सर क्या, जो अपनी सामाजिक व्यवस्था के लिए क्या है, फेमस है, प्रसिद्ध है। बताओ सर <clears throat> कौन होगा वो? गोपाल महतो। देखिए सर क्या कह रहा है सर कि कौन अपनी सामाजिक व्यवस्था के लिए प्रसिद्ध है? सर मधुमक्खी। सर देखो जो मधुमक्खियां होती हैं ये अपनी सामाजिक व्यवस्था के लिए प्रसिद्ध होती हैं क्योंकि इनकी एक रानी होती है, है ना, इनकी एक रानी होती है और रानी की अलग अलग सेविकाएं मधुमक्खियां होती हैं, अलग अलग सेविकाएं मधुमक्खियां होती हैं। ये सर क्या करती है, जो सेविकाएं मधुमक्खियां हैं ये मधु को लेकर आती हैं और जो रानी मधुमक्खी होती है उसकी रक्षा करती है। तो सर क्या हो जाएगा, मधुमक्खी, और मधुमक्खी पालन को एपीकल्चर कहते हैं, याद रखोगे। क्या कहते हैं? एपीकल्चर कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी, तैंतीस प्रतिशत। <clears throat> कूल कॉप, अंजलि, एंग्री, क्या बात है। नेक्स्ट आ जाओ। निम्नलिखित में से किसकी पोषण विधि होलोफाइटिक है? होलोफाइटिक, होलोफाइटिक किसकी है? बहुत प्यारा सवाल है ये भी। होलोफाइटिक किसकी है? एक तरीके की होगी, होलोफाइटिक होगी। किसकी है दोस्त बताओ, इसमें से किसकी पोषण विधि सर क्या होलोफाइटिक है? जरा मुझे बताओ दोस्त, जरा मुझे बताओ इसमें से <clears throat> किसकी पोषण विधि सर क्या है, होलोफाइटिक है? जरा मुझे बताओ सर, किसकी होलोफाइटिक है? <clears throat> हाँ जी, होलोफाइटिक किसकी है? होलोफाइटिक या होलोजोइक? अच्छा सवाल है। सोनू सरकार, विरम, मनोज, जहर, बिग ड्रीम, जहर, भाई जहर आज कर रहे हो तो मस्त। सर देखो किसकी, सर देखो दोस्त, जो युगलिना है ना, युगलिना, युगलिना की होलोजोइक है, एक ही तरीके से करेगा, होलोजोइक करेगा, याद रखोगे, that is the euglena. और युगलिना याद रखोगे सर क्या है, ये होलोजोइक है। अमीबा पैरासिटिक है, ये हेटेरोट्रॉपिक है, अर्थवॉर्म क्या है सर, ये आपका ऑस्मोसिस, इसका तो, इसका तो कोई क्लियर ही नहीं है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा सर, यहाँ पे आपका answer option number C Euglena हो जाएगा। यहाँ पे तिरपन प्रतिशत, भैया हमको नहीं यकीन था, क्या बात है। Cool cop, Anurag, big dream और बहुत सारे मेरे दोस्त हैं। नेक्स्ट आ जाओ। अंधेरे में चमगादड़ उड़ने में समर्थ होता है, क्यों समर्थ बताओ सर? सर चमगादड़ क्यों उड़ पाता है अंधेरे में, बताओ क्यों उड़ सकता है? उसके पास अल्ट्रावायलेट रेज है, उसके पास ध्वनि तरंगे हैं, अल्ट्रासोनिक साउंड है या इंफ्रारेड साउंड है। बताओ सर जो चमगादड़ होता है ये क्यों उड़ सकता है अंधेरे में? अंधेरे में वो अपनी साउंड को ना अपनी आंखों के रूप में इस्तेमाल करता है, अंधेरे में अपने साउंड को अपनी आंखों के रूप में। और वो कौन साउंड होंगी? अल्ट्रावायलेट नहीं दोस्त, साउंड वेव्स नहीं दोस्त, इंफ्रारेड नहीं दोस्त, अल्ट्रासोनिक, जिसे सर क्या कहा, जिसे सुपरसोनिक कहेंगे, अल्ट्रासोनिक कहेंगे, अल्ट्रासाउंड कहेंगे, ये सब कुछ कहेंगे, जहां पर आपका आंसर ऑप्शन नंबर सी बनता है। क्या बात है।
क्या बात है, बहुत शानदार। और आपने सर क्या बहुत बेहतर तरीके से सवाल को बनाया, जहां पर सर क्या हो जाएगा, जहां पर आपका answer option number C ultrasonic sound हो जाएगा। अल्ट्रासोनिक साउंड्स वो साउंड होती हैं जिनकी आवृत्ति सर क्या तो बीस हजार हर्ट्ज के ऊपर की होती है। कितने के ऊपर की होगी सर? बीस हजार हर्ट्ज। देखो ये फिर नहीं मान रहा है, क्यों खराब करता है तू मेरी क्लास है, मजा आता है तेरे को क्लास खराब करने में। राहुल जाटो, अमन स्टेन, हर्ट, क्या लिखा है जी, कौची लिखा है महाराज, है कौची लिख लिए हो नाम क्या आगे? रेशम किससे प्राप्त करते हैं? मतलब सर देखो दोस्त, जो रेशम होता है, रेशम किससे प्राप्त होगा? बहुत अच्छा सवाल है। रेशम कीट के अंडे से, रेशम कीट के लार्वा से, रेशम कीट के प्यूपा से, या उपयुक्त में से कोई नहीं। बहुत प्यारा सवाल है। ये कौची कौची नाम लिख लेता है तुम सब जी, है? इतना घर वाले प्रेम से नाम रखे होते हैं, राकेश लिखना होता है रॉकी, है? बताओ। देखिए सर, देखिए रेशम किससे प्राप्त होता है? रेशम सर क्या याद रखोगे, यह प्यूपा से प्राप्त होता है। प्यूपा, रेशम के कीड़े के लार्वा को प्यूपा कहते हैं, रेशम के कीड़े के लार्वा को प्यूपा कहते हैं। और रेशम का कीड़े का पालन क्या कहलाता है दोस्त? तो रेशम के कीड़े का पालन सेरीकल्चर कहलाता है। क्या कहलाता है दोस्त? तो यह कहा जाएगा, यह कहा जाएगा सेरीकल्चर, जहां पे रेशम के कीड़े का पालन। That is the option number C, C is the correct है, सी बिल्कुल सही है। जहां पर इकतीस प्रतिशत है, जहां पर अनिशा है, बिग ड्रीम है, रूबी है। ठीक है, आप हमेशा सी लगाओगे, बी लगाने वालों गलत हो आप। ठीक है, नेक्स्ट आ जाओ। भारत में से निम्नलिखित में से कौन सा परमाणु संयंत्र चार भूकंपीय पेटी में अवस्थित है? कैगा, कलपक्कम, नरोरा या तारापुर? अच्छा सवाल है, देख रहे हो, बहुत अच्छा सवाल है। निम्नलिखित में से कौन सा परमाणु संयंत्र चार भूकंप पेटी में अवस्थित है? सर किसमें अवस्थित है दोस्त? तो भूकंप की पेटी में अवस्थित है, बताओ कौन सा है दोस्त, बताइए। अजी कौन है दोस्त बताइए, वो कौन है जो भूकंप की पेटी में अवस्थित है? एंग्री अनु सी लगा दी आपके लिए, क्या बात है, हमारे लिए आंसर भी तुम चेंज कर दे रहे हो, पर सही हमारी बात मानोगे हमेशा सुखी रहोगे, प्रसन्न रहोगे, जिंदगी में कोई दिक्कत नहीं आएगी, सिलेक्शन हो जाएगा। समझा करो, हमारी बात मानो, हम कह रहे हैं ना, हम जिस जैसे हैं जितने हैं तुम्हारे ही हैं, बात मानो हमारी। सर क्या which of the following nuclear plant of India is located in the four seismic belt, that is the Narora. Narora sir याद रखो, जो नरोरा है, नरोरा फोर सेस्मिक बेल्ट में लोकेटेड होता है, इस बात को आप याद रखेंगे। कहां पर जो नरोरा है, नरोरा आपके फोर सेस्मिक बेल्ट में लोकेटेड होता है, जहां पे आंसर आपका क्या हो जाएगा, आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, उनतीस प्रतिशत। राजेश पाणे, सत्यजीत जी पांडा, राकेश कुमार। नेक्स्ट आ जाओ, निम्नलिखित में से कौन डब्ल्यू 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 के आविष्कारक है? इधर डब्ल्यू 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 के आविष्कारक कौन है? एडवर्ड कैंसर। देखो एडवर्ड जेनर के सर क्या सौतेले भाई एडवर्ड कैंसर का भी नाम है। Bill Gates, Tim Berners Lee, Vinod Dham. किसने किया दोस्त? भाई क्या बात है। और आज क्लास में पहली बार 600 बच्चों की लाइव वॉचिंग है, तो इस बा-, इस बात के लिए दोनों हाथों को उठाया जाएगा। दोनों हाथों को उठाकर सर क्या कहा जाएगा कि ओम नमः पार्वती पतये।
हर हर महादेव, हर हर महादेव। आइए दोस्त देखते हैं सर क्या क्या कह रहा है सर। सर कि डब्ल्यू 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 के फादर कौन है सर? तो डब्ल्यू डब्ल्यू फादर के सर कौन है सर? टिम बर्नर्स ली। जो आपके टिम बर्नर्स ली हैं ये डब्ल्यू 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 के फादर हैं। एडवर्ड जेनर होता सर कौन होते? तो स्मॉल पॉक्स होता। बिल गेट्स आईबीएम, आईबीएम और माइक्रोसॉफ्ट के हैं। विनोद धाम, मुझे इनके बारे में आइडिया नहीं है, सॉरी। इकहत्तर प्रतिशत। सन्नी, अनिशा, जया, क्या बात है। नेक्स्ट आ जाओ। आशा की धातु किसे कहते हैं? Metal of hope. Sir कौन है जो मेटल ऑफ होप कहा जाएगा? यूरेनियम को, सीसा को, थोरियम को, प्लूटोनियम को। मेटल ऑफ होप कौन होगा बताइए दोस्त? मेटल ऑफ होप कौन होगा? क्या बात है सर, मेटल ऑफ होप क्या होगा बताइए दोस्त? सर मेटल ऑफ होप क्या होगा? बढ़िया, बेहतर है सर। देखिए इसमें से जो मेटल ऑफ होप है वो क्या हो जाएगा? देखिए समझिएगा, बड़ा प्यारा सवाल है कि लेड है, थोरियम है, प्लूटोनियम है या यूरेनियम है। तो देखिए जो यूरेनियम है ना, यूरेनियम, यूरेनियम को क्या कहते हैं दोस्त? जो यूरेनियम है, यूरेनियम को हम आशा की धातु मेटल ऑफ होप कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्त इसे? इसे हम कहते हैं आशा की धातु, है ना, आशा की धातु कहते हैं इसे, हम मेटल ऑफ होप कहते हैं यूरेनियम, ठीक है सर। थोरियम इंडिया में पाया जाता है, इंडिया में, केरल में इसका प्रदूषण भी आया था। प्लूटोनियम सर बम बना था, बम, बम बना था, बम। जहां पे आपका क्या होगा सर, जहां पे आपका आंसर यूरेनियम ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। सत्ताईस परसेंट। सुधीर, रामराज, संजीव, क्या ही है। निम्नलिखित में से किस धातु का गलनांक सबसे कम है? सबसे कम किसका है? पारा का, कॉपर का, चांदी का या सोने का? Melting point, melting point sir सबसे कम किसका है? सोने का, चांदी का, पारा का या कॉपर का? बताइए दोस्त किसका है? हाँ जी, किसका मेल्टिंग पॉइंट सर क्या सबसे कम है बताइए सर? इसमें से सबसे कम मेल्टिंग पॉइंट किसका है? हाँ जी, किसका मेल्टिंग पॉइंट सर यहाँ पे क्या होगा वो सबसे कम देखा जाएगा बताइए। हाँ जी, चलिए सर आप हमारे हीरो हो, वाह। तुम लोग ऐसा हमको चढ़ाते हो चने के झाड़ पर कि अगर मैं वहां से गिरा तो मतलब हड्डी गुड्डी टूट जाएगा हमारा। हाँ देखिए सर, सर निम्नलिखित में से किस धातु का गलनांक सबसे कम है? सिंपल सी बात है, मरकरी। कितना होता है? माइनस उनतालीस डिग्री सेल्सियस, माइनस उनतालीस मर्क्यूरी, मर्क्यूरी माइनस उनतालीस कितना होता है दोस्त? माइनस उनतालीस होता है, ठीक है। चलिए जहां पर बावन प्रतिशत है। दिवाकर, कूलकॉप, रोशन, क्या बात है। नेक्स्ट आ जाओ, किसकी उपस्थिति के कारण पीतल का रंग हवा में फीका पड़ जाएगा? हाँ जी, पीतल का रंग हवा में फीका पड़ जाएगा। Hydrogen sulphide, oxygen, carbon dioxide या नाइट्रोजन। पीतल का सर क्या कालापन किसमें हो जाएगा बताइए? बढ़िया, <clears throat> क्या बात है दोस्त, क्या बात है।
पीतल का कालापन किसकी वजह से होगा? हाँ जी, Praveen Singh, Ruby, Sitaram, big dream, Sangam Kumar. Sir पीतल का कालापन कैसे होता है sir? Hydrogen sulphide, H two S, hydrogen sulphide sir क्या पीतल का कालापन, चांदी का कालापन, तांबे का हरापन, ये कौन लेके आता है सर? ये आपका लेके आता है हाइड्रोजन सल्फाइड, याद रखिएगा। ऑक्सीजन नहीं, सीओ टू नहीं, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। इक्यावन प्रतिशत है। आदित्यराज, अंजलि, अनुराग, क्या बात है। नेक्स्ट, ताम्र संदूषण से बचने के लिए पीतल के बर्तनों पर सामान्यतः किस धातु की परत चढ़ाई जाएगी? बहुत प्यारा सवाल है। आपने आज तक लोहे का सुना होगा, लोहे में कोरोजन लगता है, जिंक की परत चढ़ाते हैं, पर तांबे में कौन सी चढ़ाओगे बताओ सर? तांबे में कौन सी चढ़ाओगे बताओ? तांबे में कौन सी परत चढ़ाई जाती है? तांबे में संदूषण से बचने के लिए बताओ सर कौन सी परत चढ़ाई जाती है बताओ, बताओ दोस्त कौन सी परत है जो चढ़ाई जाती है? देखिए आपने सर क्या आज तक किसका सर, आज तक आपने सर लोहा का पढ़ा है, लोहा का, और लोहा में सर तुम्हें पता है सर लोहा में क्या होता है, तो लोहा में सर झमाक से मारोगे जिंक और गैल्वेनाइजेशन कह दोगे, पर पीतल पूछ लिया लो टाइम बोल जाओगे सर क्या रांगे का, टीना का, टीना है ना, टिन, टिन का चढ़ाते हैं, रांगा चढ़ाते हैं, याद रखो सर किसका रिंग, सर क्या रांगा का यानी टिन का शोल्डर, ठीक है, सत्रह प्रतिशत है बिल्कुल। अनुराग, ऋषभ, विपिन, है ना, मतलब नहीं पता तो जबरदस्ती जिंक मारोगे, आंसर नहीं पता तो जबरदस्ती करोगे इसके साथ, है बारात में निकले हो। नेक्स्ट आ जाओ, पक्षियों को बहुत ऊंचाई पर उड़ते समय सांस की परेशानी क्यों नहीं होती है बताओ? है? तो सर जो पक्षी होते हैं बहुत ऊपर उड़ते हैं, ये आसमान में उड़ते हैं, बताओ सर जब वो आसमान में उड़ते हैं तो उन्हें सांस की परेशानी क्यों नहीं महसूस होती बताओ sir? Because his lungs are very big, उनका फेफड़ा बहुत बड़ा होता है, because they fly with inactivity, ठीक है, extra air sacs because they use less oxygen. हाँ जी क्या होता है? हाँ जी क्या होता है? बहुत प्यारा सवाल है, बहुत प्यारा सवाल है। मैं, मैं तुम्हें यकीन के साथ कह रहा हूं, मेरे यकीन करो, भरोसा कर लो, तुम साथ निभाऊंगा कि अगर तुमने ये जो इक्यावन सौ की सीरीज है, तुमने एक एक क्वेश्चन अगर रट लिया ना, बाबू रे सोना रे, bihar police constable आके तुम्हारे गोर पकड़ लेगा कि सर जी तीस में तीस तुम ले लो। याद रखना इस तरीके सर क्या याद रखोगे, मैं इस क्वेश्चंस को सेट कर रहा हूं, जहां पे याद रखोगे क्योंकि उनमें अतिरिक्त वायु कोश होते हैं, they have extra air sacs, उनके पास क्या होते हैं, अतिरिक्त वायु कोश होते हैं, याद रखोगे। The option C will be the correct here, पचास प्रतिशत है। अंजलि, सनी, ऋषभ याद रखोगे। अब देखो जब इन क्वेश्चन को सेट कर रहा हूं ना, तो मैं कभी भी ये नहीं करूंगा एक बायो का रख लिया जाए, केमिस्ट्री रख लिया जाए, फिजिक्स रख लिया जाए, नहीं दोस्त, जैसे मुझे क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं मैं उठाकर ला दे रहा हूं आप लोग के लिए, ठीक है। तो आप ये मत कहें सर सिर्फ बायो बायो है, सिर्फ फिजिक्स फिजिक्स है, सिर्फ केमिस्ट्री केमिस्ट्री है, ऐसा भी होगा किसी दिन। कि शीत ऋतु में पशुओं के प्रसूति काल को क्या कहते हैं हम? शीत ऋतुओं में सर व्हाट इज द, नहीं पार्टुरेशन नहीं होगा, क्या कहेंगे उसे, उसे कहते हैं क्या, इंक्यूबेशन, इंक्यूबेशन पीरियड। बताओ सर जो इंक्यूबेशन पीरियड होता है सर क्या शीत ऋतु में, ये किसकी बात कर रहा है सर, ये बात कर रहा है सर किसकी, ये बात कर रहा है सर क्या कोल्ड ब्लडेड एनिमल के बारे में। किसके बारे में दोस्त याद रखोगे, ये बात कर रहा है कोल्ड ब्लडेड एनिमल। किसकी बात कर रहा है सर, ये बात कर रहा है कोल्ड ब्लडेड एनिमल की। और कोल्ड ब्लडेड एनिमल में क्या हो जाएगा, हाँ जी हाँ हाँ बढ़िया, फिर उसे क्या कहा जाएगा, उसे कहा जाएगा हाइबरनेशन। क्या कहा जाएगा उसे, उसे कहा जाएगा हाइबरनेशन। सुसुप्ता अवस्था कहा जाएगा उसे, हाइबरनेशन कहा जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इक्यावन प्रतिशत। Cool cop, angry Anu, Vinod Raj entertainment, क्या बात है। नेक्स्ट आ जाओ, मधुमक्खियों के प्रजनन और प्रबंधन को क्या कहते हैं, क्या कहते हैं जी सर, क्या मधुमक्खियों का प्रजनन करवाओगे और उनको ब्रीड भी करोगे, इसको क्या कहा जाएगा, सेरीकल्चर, सिल्वीकल्चर, पीसीकल्चर या एपीकल्चर, क्या कहा जाएगा दोस्त बताइए, क्या कहा जाएगा उसे। बढ़िया कि सर देखो जो आपके क्या होते हैं, जो आपके मधुमक्खियां हैं, मधुमक्खियां, इनको क्या करना है सर, इनको प्रजनन भी करवाना है देख लो, और प्रबंधन भी करना है, है ना, और फिर सर क्या इनसे बेच के पैसा भी कमाना है। सर देखो क्या हो जाएगा, दैट इज द एपीकल्चर। कहीं लिखा है क्या एपीकल्चर, एपीकल्चर। पीसीकल्चर किसके लिए होगा सर, मत्स्य के लिए होगा, मत्स्य के लिए, मछली के लिए पीसीकल्चर। सिल्वीकल्चर सिल्वर क्रॉप्स के लिए। सेरीकल्चर सर किसके लिए होगा, रेशम के लिए, रेशम के लिए। और सिल्वीकल्चर क्रॉप्स के लिए होगा, फसलों के लिए होगा, फसलों के लिए, है ना। That is what sir, that is what. तो इसका सही सही उत्तर आपका ऑप्शन नंबर डी बन जाएगा। सर क्या बन जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। हमको पचास क्वेश्चन करवाना है, हमारे पास तेरह मिनट है भैया जी, आओ तेज करते हैं थोड़ा सा, लेकिन यही है ना, यही भक्चुनहरा है, मानता ही नहीं है। साठ मिनट। विवेक कुमार राज, रविंद्र कुमार, सुधीर कुमार, बढ़िया है दोस्त। नेक्स्ट आ जाओ। देखो कीटों को अभिलक्षित किया जा सकता है। आप कीटों को कैसे पहचानोगे, ये कीड़ा ही है, ये कीट ही है, ये इंसेक्ट है, कैसे पहचानोगे? सर सामने वाला कीड़ा है, इंसेक्ट है, कैसे पहचानोगे? हाँ जी, हम्म बताओ सर कीटों को कैसे पहचानेंगे? ठीक है चलो देखो चालीस क्वेश्चन तक मैं आपको क्या करवा दे रहा हूं, चालीस क्वेश्चन तक मैं आपको पोल दे दे रहा हूं, ठीक है। अब फिर आगे के जो दस क्वेश्चन है मैं उसको रैपिड फायर में रखता हूं। अग्री हो, अग्री हो, है, एग्री हो इस बात से कि अंतिम का दस क्वेश्चन रैपिड फायर खेल दिया जाए? अग्री? रैपिड फायर पांच मिनट में हो जाएगा, ये भरोसा कर लो तुम, पांच मिनट में। आ जाओ। एंग्री नहीं बोला हूं। देखिए कीटे सर क्या हो सकते कीट के, इनके पास तीन जोड़ी पैर होंगे। कितने पैर होंगे दोस्त? तो इनके पास कितने पैर होंगे? तो इनके पास हो जाएंगे तीन जोड़ी पैर। कितने पैर होंगे दोस्त? तो इनके पास तीन जोड़ी पैर हो जाएंगे। किसके पास? कीटों के पास, याद रखोगे। तो यहां पर आपका आंसर ऑप्शन नंबर ए बन जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। बयालीस प्रतिशत बच्चों का बिल्कुल सही है। कुलकॉप, कुंदन, सोनू, ठीक है। आ जाओ।
नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट ये तो सेम क्वेश्चन हो गया, इकतालीस इकतालीस। निम्नलिखित में से कौन अंडे देता है, सीधे बच्चे नहीं देता? हाँ जी, इसमें से कौन है जो अंडे देगा बच्चे नहीं देता? सीधे अंडा देगा, अंडा देगा बच्चा नहीं देगा, कौन है दोस्त? हम्म, इसमें से कौन है जो सीधा अंडा देगा बच्चा नहीं देगा? हाँ जी, इसमें से कौन है जो सीधे अंडे को देगा बट बच्चे को नहीं देगा? कौन है वो? कौन है दोस्त जो यहाँ पे सीधे अंडे को देगा बट बच्चे को नहीं देगा? सर याद रखोगे सारी, सारी भी कुछ होता है क्या? वेल मछली, सारी, कंगारू, एकिडना। एकिडना याद रखोगे ये क्या है सर? ये प्रोटोथीरिया है। प्रोटोथीरिया प्रकार के मैमल हैं जो क्या करते हैं दोस्त, जो सीधे क्या करते हैं, जो सीधे सीधे बच्चे को जन्म देते हैं, सॉरी अंडे को जन्म देते हैं, बच्चे को नहीं देते। ये मैमल है एक, जहां पर निकी निकी है, सोनम है, सोनत है, कूल कॉप है। नेक्स्ट आ जाओ, कौन सा अल्कोहल निर्माण में प्रयोग होगा? बताओ सर, यहां पर अल्कोहल के निर्माण में किसका प्रयोग करेंगे? बताओ सर, शराब बनानी है और शराब बनाने के लिए किसका प्रयोग किया जाएगा? शराब बनाने के लिए यहां पर किसका प्रयोग करेंगे? और कल, कल मेरी क्लास होगी मैराथन सर, क्या सात से नौ, कल सात से नौ बजे मेरी मैराथन क्लास है, जहां पे मैं कल सौ क्वेश्चंस करवाऊंगा, ठीक है। तो कल तक हम दो सौ क्वेश्चन तक पहुंच जाएंगे। कल पचास किया, आज पचास, कल सौ करेंगे, कल सौ करेंगे, ठीक है। सर निम्नलिखित में से कौन अल्कोहल के निर्माण में प्रयोग होता है? सर कौन है सर? वो है यीस्ट, ईस्ट का। और यीस्ट क्या है सर? यीस्ट यहाँ पे कैटलिस्ट नहीं, माइक्रोब होता है, माइक्रोब। और कैटलिस्ट कौन है सर यहाँ पे? जाइमेज नाम का एंजाइम, एक एंजाइम है जिसका नाम होता है जाइमेज, वो यहाँ पे कैटलिस्ट होता है, ठीक है। ईस्ट खमीर, ठीक है, खमीर। कल सौ क्वेश्चन होंगे, ठीक है। और एक दिन किसी दिन मन करेगा ना तो पोल वोल को गोली मारेंगे, एक दिन मन करेगा तो पोलवा को उठा के पटक देंगे, और फिर सर क्या उस दिन एक घंटे में दो सौ क्वेश्चन करेंगे। कितना करेंगे सर? एक घंटे में दो सौ क्वेश्चन। किस दिन मूड खराब होने दो बस मेरा। राहुल जाटो, चंदन, रामराज, फ्रैंक गेमिंग, ठीक है। इन मूड खराब होगा, एक घंटे में दो सौ क्वेश्चन करेंगे। प्रकाश संश्लेषण क्रिया में ऑक्सीजन कहां से मिलता है? बताइए सर, प्रकाश संश्लेषण क्रिया में ऑक्सीजन कहां से मिलता है? कहां से मिलता है? वायु से, वाटर से, मिट्टी से, सूर्य के प्रकाश से। बताओ सर। सर देखिए प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऑक्सीजन कहां से मिलता है? O two, ठीक है, एकदम अलग ही स्पीड में, लेकिन तुम लोग का हालत कांप जाएगा अगर मैंने एक घंटे में दो सौ क्वेश्चन करवा दिया ना, तुम्हारे कमेंट तो मैं बिल्कुल नहीं पढ़ पाऊंगा, है ना। खाली फटाफट पहले का है, दूसरे का बी, तीसरे का सी, वहां पे मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चन आपको मिलेंगे, समझ में नहीं आएगा, लेकिन करवाऊंगा, वो भी करवाऊंगा एक दिन। एक बार पहले इनको खत्म कर दूं, फिर एक दिन बायो, एक दिन फिजिक्स, एक दिन केमिस्ट्री, बहुत तरीके से हम करेंगे सिलेबस को पूरा।
सर किससे मिलता है सर ऑक्सीजन? जल से। आप निश्चिंत रहो दोस्त, आप अपने पेपर को लेकर ना निश्चिंत रहो। हमारी टेंशन है आपको कैसे तीस में तीस दिलवाना है, ये मेरी टेंशन है कि साइंस में आपको तीस में तीस मैं कैसे दिलवाऊंगा, ये करवाऊंगा। पेपर आने से पहले एक दिन में पूरी फिजिक्स, एक दिन में पूरी बायोलॉजी, एक दिन में पूरी केमिस्ट्री, एमसीक्यू टाइप और भी बहुत सारे क्वेश्चन है जो बना रहा हूं मैं। तो बस आप निश्चिंत रहो, एकदम निश्चिंत रहो, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। और आप पीडीएफ के लिए bihar exams wallah टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाना, ठीक है। जीवन कुमार, रामराज, किशन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आ जाओ। कवक किस खाद्य पदार्थ का संचय करते हैं? सर कवक किस खाद्य पदार्थ का संचय करते हैं बताओ? कवक सर कवक किसका करते हैं? सर कवक, कवक किसका करते हैं? कवक फैट, वसा, ग्लाइकोजन या ग्लूकोज। कवक किसका स्टोरेज करेंगे? <clears throat> कवक, कवक ग्लाइकोजन का करते हैं, ग्लाइकोजन का, ग्लाइकोजन का। नेक्स्ट आ जाओ। बरसात दिनों में चमड़े में उगने वाले कवक को क्या होता है? क्या, क्या होता है दोस्त? हाँ जी, चमड़े पर उगने वाला कवक क्या होता है? म्यूकर, एल्ब्यूगो, पेनिसिलिन, पेनिसिलियम या राइजोपस। बरसात के दिनों में चमड़े पर उगने वाले कवक को क्या कहते हैं बताओ? क्या कहते हैं दोस्त? हाँ बताओ <clears throat> क्या कहते हैं दोस्त? कुकुरमुत्ता। हाँ सर उसे कहते हैं पेनिसिलियम, पेनिसिलियम कहते हैं, जिससे पेनिसिलिन प्राप्त हुई थी। पौधे की कोशिका भित्ति मुख्य रूप से किससे बनी होती है? किससे बनी होती है दोस्त? सेलुलोज की बनी होती है, सेलुलोज की। नेक्स्ट, विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर आधारित युक्ति है। ये आपका आज का गृह कार्य क्वेश्चन है, ये आज का आपका होमवर्क क्वेश्चन है, होमवर्क, इसको आप होमवर्क में करके ना, होमवर्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन, परम शून्य ताप पर अर्धचालकों में विद्युत प्रतिरोध क्या हो जाएगा? परम शून्य ताप पर तापमान गिराते जाओगे, अर्धचालकों में विद्युत प्रतिरोध क्या हो जाएगा? अनंत हो जाएगा, अनंत। नेक्स्ट आ जाओ। पेनिसिलिन के आविष्कारक कौन थे? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। तो एक और क्वेश्चन है, जब इनो लवण को जल में डाला जाता है तो बुलबुले बनते हैं, जिसका कारण क्या? Oxygen gas, CO2 gas, carbon dioxide gas, CO2 gas. Thank you. और सर अब आपके जो भी डाउट है पूछो मेरे से। आप उधर क्या एक होमवर्क भी दे दिया मैंने, और जो भी डाउट है पूछो। और आज आपने क्लास में सर क्या रिकॉर्ड वॉचिंग 625 से ज्यादा बच्चे लाइव थे। अभी भी आप सर क्या 525 हो, और आज क्लास में 625 से ज्यादा बच्चे लाइव थे। और आइए सर आपको सर क्या एक बार मैं पोल दिखा दूं, और पोल में टॉपर कौन है। देखो कौन है आज टॉपर, देखो क्या बात है। जो स्टूडियो वाले भैया है ना वो ताली बजा रहे हैं आपके लिए। कल सैंतीसवें नंबर पे थी ये, आज पहला पे आ गई। एंग्री अनु 1225 नंबर के साथ पहले पे है, दूसरे पे रामराज है, तीसरे पे कूल कॉप है, चौथे पे जीवन है, विरम है, बारिश छठवें पे। मैं बारिश की बोली समझता नहीं था, है ना।
हवाओं से मैं यूं उलझता नहीं था। It's Vicky Rajput, Shweta, Sonali, Ruby, Vandana, Chandan, Miss Riti, Ritu, चौदह नंबर पे हो आप। गोलगप्पा भटूरा देखो, इसको किसी दिन इतना मारूंगा ना सर, इतना मारूंगा इसको किसी दिन भूल जाएगा अपने आप को। प्रवीण है, राहुल है, दिव्यांशी है, मस्त जाखर है, क्वीन ऑफ हार्ट्स है, बीस पे आप है गुड़िया, army boy Shyam Yadav, Rao fitness, Tanuja, Kanche, Mini Kumari, Pratima, Prince attitude, Bharatiya Vidya, Jai Shri Ram, Mukesh Kumar, happiness, Yogesh, Mahi, Diwakar, Anu, Soni, Ajit, Aman, A के, यहाँ तक संतोष रॉय। ये हमारे टॉप फोर्टी बच्चे हैं जिन्होंने इस क्वेश्चन में सर क्या क्लास में पार्टिसिपेट किया और अपने आंसर्स को दिया। और यहाँ पर सर क्या सभी टॉपर्स को a very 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 congratulation. Sir एक शायरी सुना दीजिए, शायरी सुनोगे? <coughs> तो मोटिवेशन सुनोगे? चलो मोटिवेशन सुना दें तुम लोग को, ठीक है सुनो। सर देखो एक चिड़िया है, एक चिड़िया एक कहानी सुनाऊंगा आपको। एक चिड़िया है, वो चिड़िया नहीं वो आप हो। एक चिड़िया है और वो चिड़िया नहीं हो, वो आप हो। और एक चिड़िया ने सर क्या, तो देखो सर कि परमे प्रवास की शक्ति है, आपके अंदर जो शक्ति है उसकी बात हो रही है कि परमे प्रवास की शक्ति है, मन में आगाज की शक्ति है, वो चोंच में तिनका डाले डाली पे दो आंखें तकती है। कि परमे प्रवास की शक्ति है, मन में आगाज की शक्ति है, वो चोंच में तिनका डाले डाली पे दो आंखें तकती है, वो परख रही है, वो परख रही है तूफान के बाजू में कितनी ताकत है, वो देख रही है आसमान में ना मात्र की राहत है, पर लगी सांस जब फूलने, पर लगी सांस जब फूलने, तूफान ने मौका लपक लिया, आसमान की उम्मीदों को ला धरती पर पटक दिया। पर झाड़ रही है धूल परों से, पर झाड़ रही है धूल परों से, रगों में गजब रवानी है, चोट खाने के बावजूद उड़ने की ललक पुरानी है, और गलत करूंगा सबको साबित। जो कहते हैं ना कि तुमसे नहीं होगा, ये उनके लिए है कि गलत करूंगा सबको साबित, यहां पर कोई अरिहंत नहीं, गिर जाना मेरा अंत नहीं, गिर जाना मेरा अंत नहीं। कि गलत करूंगा सबको साबित, याद रखना जितने हैं ना सबको गलत साबित करूंगा और गलत करूंगा सबको साबित, यहां पर कोई अरिहंत नहीं, गिर जाना मेरा अंत नहीं, गिर जाना मेरा अंत नहीं। चलिए एंड करिए सर।